DAV class seven maths chapter seven linear equation in one variable की worksheet वन करेंगे और worksheet वन करने से पहले हम इसका थोड़ा सा बेसिक कंसेप्ट समझ लेते हैं। तो linear इक्वेशन के बारे में आप क्लास सिक्स में भी आप पढ़ चुके हो, ठीक है। ये सारी जो इक्वेशन हमें गिवन है, ये सभी इक्वेशन हैं और ये वन वेरिएबल में है। देखो इसमें वेरिएबल क्या है, एक्स है, इसमें वेरिएबल एक्स है, इसमें वेरिएबल वाई है, इसमें वेरिएबल जेड है और इसमें वेरिएबल वाई है। तो ये सभी इक्वेशंस हैं क्योंकि इसमें क्या है, इक्वल का साइन है और इसमें वेरिएबल है और इसमें कांस्टेंट है, ठीक है। तो ये सभी इक्वेशन है। अब हमने पढ़ना है linear equation in one variable, ठीक है। हमने पढ़ना है linear equation in one variable के बारे में, यानी कि ऐसी linear इक्वेशन जिसमें क्या हो, वन वेरिएबल हो और वो लीनियर भी हो, ठीक है। ऐसी इक्वेशन के बारे में पढ़ेंगे जिसमें वन वेरिएबल हो और वो लीनियर हो, ठीक है। और linear इक्वेशन क्या होती है, जिसकी हाईएस्ट डिग्री क्या होती है, वेरिएबल की वन होती है। जैसे कि हमें ये गिवन है टू एक्स प्लस थ्री, इसमें वेरिएबल हमारे पास एक्स है और इसकी डिग्री क्या है, वन है। तो ऐसी इक्वेशन को हम linear इक्वेशन कहेंगे। देखो ये वाली जो इक्वेशन है इसमें हाईएस्ट डिग्री टू है तो ये linear इक्वेशन नहीं है। अगर इस इक्वेशन की बात करें, इसमें हाईएस्ट डिग्री y की जो पावर है, वेरिएबल की जो पावर है वो टू है, तो ये भी नहीं है linear इक्वेशन, ये भी नहीं है linear इक्वेशन। इसमें z की पावर हाईएस्ट जो वेरिएबल है उसकी पावर वन है, तो ये linear इक्वेशन है, ठीक है। तो आप समझ गए कि linear equation in one variable क्या होती है। और worksheet करने से पहले आप इसका थोड़ा सा आप ट्रांसपोजिशन के बारे में आप समझ लीजिए कि ट्रांसपोजिंग में हमें क्या करना है। देखो जो भी इक्वेशन होगी, any term of an equation may be taken to the other side by changing its sign without affecting the equality, the process is called transposition. अब हम एक एग्जांपल से समझेंगे। So by transposing a term we simplify change its sign and carry it to the other side of the equation. देखो हमने क्या करना है, साइन चेंज कर देना है। मान लो हमारे पास इस तरह से है, two x plus two x plus ten is equal to twelve है। अगर हमारे पास इस तरह है, अगर हम इस टेन को इक्वल के उधर ले जाना चाहते हैं तो ये ट्वेल्व का जो ये टेन है, टेन का साइन प्लस है तो उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं two x is equal to twelve minus ten, ठीक है, समझ गए। अगर इक्वेशन के, अगर इक्वल के साइन के इधर कुछ प्लस हो रहा है कोई टर्म, तो जब इक्वल के साइन के जब उधर ले जाएंगे तो वो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। और अगर माइनस हो तो उधर जाके प्लस हो जाएगा, याद रखना। अगर प्लस है इक्वल के उधर जाके माइनस हो जाएगा, अगर माइनस है इक्वल के जब उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा। और अगर मल्टीप्लाई हो रहा है तो डिवाइड हो जाएगा, और अगर डिवाइड हो रहा है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो आपने ये ध्यान में रखना है, इस तरह से आपने ट्रांसपोजिंग करनी है। अब हम इसका करते हैं worksheet वन।
तो worksheet 1 का क्वेश्चन नंबर 1 है, solve the following equation and check your answer. हमने इक्वेशन को सोल्व करना है और आंसर को फिर हमने चेक भी करना है। तो इसका फर्स्ट है five x minus two is equal to eighteen. तो पहला स्टेप क्या है, हम इसमें क्या करेंगे, ट्रांसपोजिंग करेंगे, ठीक है। और ट्रांसपोजिंग कैसे करनी है, देखो मैंने आपको बताया था, ये जो पहले कांस्टेंट को एक तरफ कर लेंगे, ये माइनस टू कांस्टेंट है और एटीन कांस्टेंट है और ये फाइव एक्स आप इसको वेरिएबल है ये। तो ये जो माइनस टू है जब इक्वल के उधर जाएगा तो माइनस टू का क्या बन जाएगा, प्लस टू, ठीक है। तो five x is equal to two को माइनस टू को जब उधर ले जाएंगे तो एटीन प्लस टू, तो एटीन प्लस टू कितना होता है, एटीन प्लस टू होता है हमारे पास ट्वेंटी, ठीक है। और नेक्स्ट स्टेप क्या है, देखो फाइव एक्स, फाइव एक्स का क्या मतलब है, फाइव और एक्स के बीच में कोई साइन नहीं है, यानी कि ये क्या है, मल्टीप्लाई है, ठीक है। मैं लिख रहा हूँ, वैसे तो सीधा करना होता है। अब ये फाइव कर रहा है मल्टीप्लाई, जब इक्वेशन जब इक्वल के उधर जाएगा, ठीक है, उस साइड जाएगा तो हमारे पास ये जो मल्टीप्लाई फाइव कर रहा है उधर जाके डिवाइड कर देगा। तो x is equal to twenty upon, ये अपॉन का मतलब है डिवाइड का साइन, ट्वेंटी अपॉन फाइव। अब ट्वेंटी को जब हम फाइव से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, फोर आएगा, ठीक है। तो x की वैल्यू हमने क्या निकाल दी, फोर निकाल दी, ठीक है। ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। अब हम इसको चेक करेंगे, ठीक है। चेक कैसे करना है वो देख लो आप, बिल्कुल आसान है, इजी है चेक करना भी। तो हम लिखेंगे चेक। तो पहले हम क्या ले लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड ले लेंगे। लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास क्या थी, लेफ्ट हैंड साइड लिख लो, left hand side, left hand side थी हमारे पास इक्वेशन की, जो शुरू में इक्वेशन थी फाइव एक्स माइनस टू। अब जो वैल्यू आई है, ये जो x की वैल्यू आई है, इसमें हम पुट कर देंगे, ठीक है। Putting, putting x is equal to four in left hand side. अब x की वैल्यू आप, आप पुट कर दोगे, x की जगह आप क्या पुट कर दोगे, x की जगह आप फोर पुट कर दोगे, five multiply four minus two इस इक्वेशन में, ठीक है, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड में। अब फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी में से टू माइनस होएगा तो कितना आ गया, एटीन। तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड कितनी आ गई, एटीन आ गई। और हमारे पास राइट हैंड साइड क्या थी, राइट हैंड साइड हमारे पास क्या थी शुरू में, राइट हैंड साइड भी हमारे पास कितनी थी, एटीन थी। तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों क्या होगी, इक्वल होगी। तो हम लिखेंगे left hand side is equal to right hand side. यही हमने चेक करना था। हैंस दोनों इक्वल हो गए, इसका मतलब हमारा आंसर सही है। Hence x is equal to four is a solution of equation.
Solution of equation. तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, इस तरह से आपने ये सभी क्वेश्चन करने हैं। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, ये भी ऐसे ही है, one by four y plus one by two is equal to five. अब सबसे पहले वही स्टेप है, ट्रांसपोजिंग करेंगे, जो कांस्टेंट है उनको एक तरफ इकट्ठा कर देंगे। यहाँ पे कांस्टेंट है वन बाय टू और फाइव, तो वन बाय टू प्लस हो रहा है, उधर जाके जब इक्वल के उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो one by four y is equal to five minus one by two. अब वन बाय टू फ्रैक्शन है, ठीक है, जब भी फ्रैक्शन को प्लस या माइनस करेंगे तो एलसीएम लेना पड़ेगा, तो फाइव के नीचे आप वन लगा सकते हैं। तो इधर हमारे पास है one by four y is equal to, जब एलसीएम लेंगे वन और टू का तो टू आएगा, और जब आगे करेंगे इसको तो यहाँ पे आएगा हमारे पास फाइव टू जा टेन और यहाँ पे आएगा वन, ठीक है। एलसीएम लेना आपको आता होगा, सिक्स्थ में भी आपने सीखा था और सेवन्थ में भी आपने कर रखा है कि एलसीएम कैसे कर निकालते हैं। तो one by four y is equal to ten में से वन माइनस करेंगे तो आएगा नाइन, नाइन बाय टू। अब इसको आगे कैसे करेंगे, देखो आगे कैसे करेंगे, देखो ये वन बाय फोर है यहाँ पे, तो वन बाय फोर का जब इक्वल के उधर जाएंगे तो हो जाएगा ये फोर बाय वन, यानी कि फोर डिवाइड कर रहा है उधर जाके मल्टीप्लाई करेगा, और वन ऊपर है मल्टीप्लाई कर रहा है उधर जाके डिवाइड करेगा। यानी कि जब भी किसी फ्रैक्शन को हम इक्वल के उधर ले जाते हैं, इधर या उधर ले जाते हैं, तो उसका रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई करते हैं। तो नाइन बाय टू, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे, वन बाय फोर के रेसिप्रोकल से, यानी कि फोर बाय वन। अब इसकी कटिंग कर दो, टू टू जा फोर और नाइन टू जा क्या हो जाएगा, नाइन टू जा हो जाएगा एटीन, यानी कि y की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, एटीन आ गई। तो हमारा ये क्या आया, आंसर आया। अब हम इसको चेक करेंगे, ठीक है, चेक ऐसी करना है, चेक जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया था। तो हम क्या ले लेंगे, पहले लेफ़्ट हैंड साइड ले लेंगे चेक करने के लिए। तो लेफ़्ट हैंड साइड है हमारे पास, जो हमारे पास शुरू में क्वेश्चन में थी, one by four y plus one by two, ठीक है, ये हमारे पास है लेफ़्ट हैंड साइड। अब इस, इसमें हम क्या पुट करेंगे, हम वही वैल्यू पुट कर देंगे जो हमने निकाल लिया है। पुटिंग y की वैल्यू क्या, एटीन, इसमें एटीन पुट कर देंगे जहाँ पे y है। तो क्या आया हमारे पास, वन बाय फोर वाई की जगह मल्टीप्लाई एटीन हो जाएगा प्लस वन बाय टू। अगर इसकी कटिंग होती है तो कर दो, ठीक है, नहीं तो हम इसका एलसीएम ले लेंगे। चलो इसकी इधर इसकी कटिंग होती है तो कर दो, टू टू जा फोर, टू नाइन जा, तो ये आया हमारे पास nine by two plus one by two. Nine by two और वन बाय टू अगर एलसीएम लें तो टू आएगा और ऊपर वैसे का वैसे ही आ जाएगा क्योंकि एलसीएम, ठीक है, टू था।
तो ये हो गया टेन बाई टू और टेन बाई टू यानी कि कितना आ गया, कट के क्या आ गया, फाइव। तो हमारे पास लेफ़्ट हैंड साइड कितनी आई है, फाइव आई है, ठीक है। और हमारे पास राइट हैंड साइड थी जो, वो भी क्या थी, फाइव ही थी। तो लेफ़्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड क्या होगी, इक्वल होगी हमारे पास। तो हम लिखेंगे left hand side is equal to right hand side, hence hence क्या लिखेंगे, hence y is equal to eighteen is a solution of the equation, ठीक है, solution ऑफ द इक्वेशन. तो इस तरह से आपने ये सेकंड क्वेश्चन करना था, बिल्कुल इजी क्वेश्चन था। अब इसका थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर थ्री भी ऐसी है, three by five x minus six is equal to three. तो जो कांस्टेंट है उनको एक तरफ ले जाएंगे। देखो माइनस सिक्स है इधर, जब उधर जाएगा इक्वल के तो क्या हो जाएगा, ये प्लस सिक्स हो जाएगा। तो पहला स्टेप हमारा यही है, थ्री बाई फाइव एक्स, तो माइनस सिक्स इक्वल के जब उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, प्लस का सिक्स हो गया ये, ठीक है। तो हमारे पास क्या आया, three by five x, three plus six ये होता है नाइन, थ्री प्लस सिक्स क्या होता है, नाइन। अब अगला स्टेप वही है, देखो क्या बताया था मैंने, ये जो थ्री बाई फाइव है जब इक्वल के उधर जाएगा तो रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई कर देंगे, nine multiply three by five का रेसिप्रोकल क्या होएगा, फाइव बाई थ्री, ठीक है। अब इसकी कटिंग होती है तो कर देंगे थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फाइव जा हो जाएगा फिफ्टीन। तो x की वैल्यू क्या आई हमारे पास, फिफ्टीन। ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। अब हम इसको क्या करेंगे, चेक करेंगे ठीक है या गलत है, लेफ्ट हैंड साइड और राइट राइट हैंड साइड में इसको पुट करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड क्या है, लेफ्ट हैंड साइड है हमारे पास three by five x minus six, ये थी लेफ्ट हैंड साइड। अब इसमें क्या पुट कर देंगे, पुटिंग एक्स की वैल्यू क्या पुट कर देंगे हम, एक्स की वैल्यू पुट करेंगे इसमें फिफ्टीन, जो हमारा आंसर आया है। देखेंगे इक्वल आएगा या नहीं लेफ्ट हैंड साइड और right hand side. Three by five x था तो एक्स की जगह मल्टीप्लाई फिफ्टीन कर दिया, माइनस सिक्स, कटिंग हो रही है, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और ये हो जाएगा ऊपर थ्री थ्री जा nine, nine minus six, nine minus six होता है थ्री। तो लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास आई थ्री और राइट हैंड साइड भी हमारे पास क्या है, थ्री है, तो राइट हैंड साइड भी हमारे पास है थ्री। तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड क्या होगी, इक्वल होगी। इसका मतलब हमारा क्वेश्चन ठीक है, हमारा आंसर सही है। तो हम लिख देंगे hence hence x is equal to fifteen is a solution of equation, ठीक है, solution of given equation, ठीक है। इस तरह से हम लिख देंगे, हमारा ये क्वेश्चन हो गया। अब इसका हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब क्वेश्चन नंबर फोर है इसका, हमारे पास इक्वेशन है three x plus one by five is equal to two minus x. तो पहला स्टेप ये है कि कांस्टेंट को हम एक तरफ इकट्ठा कर लेंगे और जो वेरिएबल है हम उसको एक तरफ इकट्ठा कर लेंगे। तो वेरिएबल क्या है, थ्री एक्स और एक्स क्या है, ये वेरिएबल है, और वन बाई फाइव और टू कांस्टेंट है। तो ये जो माइनस एक्स हो रहा है ये वेरिएबल, इसको हम राइट हैंड साइड यानी कि थ्री एक्स की तरफ ले जाएंगे और वो जो वन बाई फाइव है उसको हम लेफ्ट हैंड जो राइट हैंड साइड में टू की तरफ ले जाएंगे। तो जब इसको हम इधर ले गए, माइनस एक्स को जब इक्वल के उधर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा प्लस का, तो हम लिखेंगे थ्री एक्स प्लस एक्स, ठीक है, ये स्टेप हो गया। अब हम क्या करेंगे, वन बाई फाइव है ना जो वो प्लस हो रहा है, जब इक्वल के उधर जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का, तो ये टू तो ऐसा कैसे ही रहेगा, वन बाई फाइव को इक्वल के उधर ले गए तो ये प्लस का था, माइनस का हो गया माइनस वन बाई फाइव, ठीक है। फिर हमने आपको बताया था कि जब फ्रैक्शन में आ जाए तो क्या लेना है, एलसीएम लेना है, टू के नीचे वन लगा दो, और इधर क्या हो गया हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में थ्री एक्स और वन एक्स, ये हो, हो जाएगा फोर एक्स, और इधर ले लो आप एलसीएम, एलसीएम आया हमारे पास फाइव, तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव टू जा टेन और यहाँ पे आ जाएगा वन, तो यहाँ पे आया four x, ten minus one nine by five, nine by five. अब फोर इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके डिवाइड करेगा, यानी कि ये फोर बाई वन है, अगर कहें उधर जाके रेसिप्रोकल ले लेंगे फोर बाई वन का तो क्या आ जाएगा वन बाई फोर, यहाँ पे मैं वन लगा सकता हूँ, फोर बाई वन है इधर तो उधर जाके वन बाई फोर, ठीक है। मल्टीप्लाई जो भी चीज़ कर रही है जब इक्वल के उधर जाएगी तो उसका रेसिप्रोकल आपको लेना पड़ेगा। अगर कुछ कटिंग इसमें होती है तो कटिंग कर देंगे, इसमें कुछ भी कटिंग नहीं हो रही है तो मल्टीप्लाई कर देंगे, नाइन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन आएगा, फाइव को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी आ जाएगा। तो हमारा आंसर क्या आया, हमारा जो आंसर आया वो आया है नाइन बाई ट्वेंटी। अब हम इसको चेक करके देख लेंगे, ठीक है, हमारा आंसर ठीक है या गलत है। चेक करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड है हमारे पास three x plus one by five, ठीक है। अब इसमें पुट करेंगे, पुटिंग एक्स की वैल्यू क्या पुट करेंगे, एक्स की वैल्यू नाइन बाई ट्वेंटी इसमें पुट कर देंगे, तो हमारे पास आया three into nine by twenty plus one by five, ठीक है। कुछ कटिंग होता है तो कटिंग कर देंगे, कुछ भी कटिंग नहीं हो रहा है तो नाइन थ्री जा twenty seven, twenty seven by twenty आ गया, और इधर आ जाएगा वन बाई फाइव। एलसीएम लेंगे, एलसीएम दोनों का ट्वेंटी आएगा, आपको आता होगा निकालना, और यहाँ पे आएगा ट्वेंटी सेवन और फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो ये हो गया ट्वेंटी सेवन और four, thirty one by twenty. ये हमारे पास आ गई लेफ्ट हैंड साइड। इसी तरह से जैसे हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया है, अब हम राइट हैंड साइड ले लेंगे, ठीक है। राइट हैंड साइड है हमारे पास टू माइनस एक्स, टू माइनस एक्स, ठीक है। एक्स की वैल्यू पुट करेंगे इसमें, ठीक है। एक्स की जगह हम रखेंगे nine by twenty, nine by twenty हमने रख दिया। अब फिर से एलसीएम लेंगे, टू के नीचे वन लगा दिया, ट्वेंटी आ गया हमारे पास एलसीएम, और ये आ जाएगा ट्वेंटी टू जा फोर्टी, और यहाँ पे आ जाएगा नाइन, तो माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा thirty one by twenty. Left hand side भी थर्टी वन बाई ट्वेंटी था और राइट हैंड साइड भी यही आ गई, तो इसका मतलब हमारा क्वेश्चन ठीक है। हम लिखेंगे left hand side is equal to right hand side, दोनों साइड इक्वल होगी, हैंस तो इसका मतलब ठीक है, hence x is equal to thirty one by twenty is a solution of given equation, solution of equation, ठीक है। तो इस तरह से आपने ये क्वेश्चन करना था। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फाइव है, ये भी ऐसे ही है, eight x plus five is equal to six x minus five. सबसे पहले हम क्या करेंगे, वेरिएबल को एक तरफ ले लेंगे और जो कांस्टेंट है उनको एक तरफ ले लेंगे। अब ये सिक्स एक्स है उसको एट एक्स की तरफ ले जाएंगे, सिक्स एक्स इधर प्लस हो रहा है, उधर जाके क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा। और इसी तरह से फाइव इधर प्लस हो रहा है, जब इक्वल के उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा। तो पहला स्टेप यही है, एट एक्स सिक्स एक्स को हम एट एक्स के पास ले गए, इक्वल के पार करना पड़ा, तो ये सिक्स एक्स प्लस का था, ये हो गया माइनस का, और यहाँ पे था माइनस फाइव, इस प्लस फाइव को माइनस फाइव के पास ले जाएंगे, इक्वल को जब हम क्रॉस करेंगे, पार करेंगे, तो ये प्लस का क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो eight x minus six x ये बचा हमारे पास टू एक्स, और माइनस फाइव और माइनस फाइव ये होता है माइनस टेन। अब टू इधर क्या कर रहा है, मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके क्या कर देगा, डिवाइड कर देगा, ठीक है। तो माइनस टेन बाई टू, जब टेन को टू से डिवाइड करा तो कितना आया फाइव, और ये माइनस का साइन था तो माइनस का साइन लगा दिया, ठीक है। तो x की वैल्यू हमारे पास क्या आई, माइनस फाइव। अब हम इसका क्या करेंगे, अब हम इसको चेक कर लेंगे, ठीक है, जैसे पहले किया। तो लेफ़्ट हैंड साइड ले लेंगे हम चेक में। लेफ़्ट हैंड साइड जब हमने ली तो हमारे पास लेफ़्ट हैंड साइड थी एट एक्स प्लस फाइव। अब हम इसमें पुट करेंगे, पुटिंग एक्स, एक्स की वैल्यू क्या पुट करेंगे, एक्स की वैल्यू पुट करेंगे हम माइनस फाइव। तो हमारे पास आया एट मल्टीप्लाई एक्स था, एक्स की जगह माइनस फाइव कर दिया, प्लस फाइव, एट फाइव जा फोर्टी, यानी कि माइनस का फोर्टी आ गया, क्योंकि प्लस और माइनस की मल्टीप्लाई माइनस होती है, और प्लस फाइव, माइनस का फोर्टी है और प्लस का फाइव है, यानी कि हमारे पास क्या बचेगा, माइनस का थर्टी फाइव। ये आपको करना आता होगा, ठीक है। तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड क्या आई, माइनस थर्टी फाइव। अब हम ले लेंगे right hand side. Right hand side हमारे पास थी सिक्स एक्स माइनस फाइव। फिर उसी तरह से जैसे हमने एक्स की वैल्यू पुट की, यहाँ पे भी हम एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे। एक्स की वैल्यू क्या पुट करेंगे, माइनस फाइव, ठीक है। तो सिक्स फाइव जा माइनस थर्टी और यहाँ पे था माइनस फाइव, तो माइनस थर्टी और माइनस फाइव ये हो जाएगा माइनस का थर्टी फाइव। तो लेफ्ट हैंड साइड भी हमारे पास माइनस का थर्टी फाइव आई और राइट हैंड साइड भी माइनस का थर्टी फाइव आई। तो हम लिख देंगे हैंस, तो लिख देंगे left hand side is equal to right hand side, दोनों साइड क्या होगी, इक्वल होगी। Hence, hence x is equal to minus five is a solution of equation, ठीक है। तो इस तरह से आपने क्वेश्चन करना था। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ये भी ऐसे ही है, ठीक है। तो क्या करेंगे, नाइन जेड माइनस थर्टीन है और eleven Z plus twenty seven है दोनों साइड। तो क्या करेंगे, जो वेरिएबल है उनको एक तरफ ले लेंगे और कांस्टेंट है उनको एक तरफ इकट्ठा कर लेंगे। तो इलेवन जेड जब उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का इलेवन जेड हो जाएगा, और माइनस थर्टीन जब इक्वल के उधर जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस का थर्टीन। तो पहला स्टेप यही है, नाइन जेड इलेवन जेड को नाइन जेड के पास ले जाएंगे तो माइनस का इलेवन जेड हो जाएगा, और ट्वेंटी सेवन के पास गया है माइनस थर्टीन, माइनस थर्टीन जब क्रॉस करेगा इक्वल को तो क्या हो जाएगा, प्लस का थर्टीन, ठीक है। तो पहला स्टेप ये था। अब नाइन जेड है और माइनस का इलेवन जेड है तो ये बचेगा यहाँ पे माइनस का टू जेड, और यहाँ पे ट्वेंटी सेवन और थर्टीन ये हो जाएगा फोर्टी। अब माइनस टू जेड है यानी कि माइनस टू यहाँ पे कर रहा है मल्टीप्लाई, इक्वल के जब उधर जाएगा तो ये कर देगा डिवाइड, ठीक है। तो डिवाइड करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी और माइनस को हम ऊपर लिख लेंगे, ठीक है। तो माइनस का ट्वेंटी, जेड की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, माइनस ट्वेंटी। अब हम इसको करेंगे चेक, ठीक है, उसी तरह से चेक करेंगे। तो चेक करने के लिए हम ले लेंगे पहले left hand side. Left hand side हमारे पास थी नाइन जेड माइनस थर्टीन। अब हम वैल्यू पुट करेंगे, पुटिंग, पुटिंग जेड की वैल्यू क्या, माइनस ट्वेंटी यहाँ पे पुट करेंगे तो नाइन मल्टीप्लाई माइनस ट्वेंटी और ये था यहाँ पे माइनस थर्टीन, तो ये आ जाएगा माइनस का वन एटी और ये माइनस का थर्टीन। तो ये आ जाएगा माइनस का वन एटी और माइनस का थर्टीन है तो माइनस का वन नाइन्टी थ्री ये हमारे पास आ गई लेफ़्ट हैंड साइड। इसी तरह से हम इसकी राइट हैंड साइड भी निकाल लेंगे। राइट हैंड साइड है हमारे पास eleven z, eleven z plus का ट्वेंटी सेवन, वही जेड की वैल्यू पुट करेंगे, eleven multiply minus twenty plus का ट्वेंटी सेवन। अब ये आ जाएगा हमारे पास माइनस का टू ट्वेंटी जब दोनों की मल्टीप्लाई होगी और प्लस का ट्वेंटी सेवन। अब टू ट्वेंटी में से ट्वेंटी जब हम ट्वेंटी सेवन करेंगे, दोनों को सोल्व करेंगे तो हमारे पास वही चीज़ आ जाएगी माइनस का वन नाइन्टी थ्री। तो लेफ़्ट हैंड साइड भी माइनस का वन नाइन्टी थ्री और राइट हैंड साइड भी माइनस का वन नाइन्टी थ्री, यानी कि हमारा क्वेश्चन सही है। हम लिख देंगे left hand side is equal to right hand side, दोनों साइड इक्वल होगी। Hence hence z equal to minus twenty is a solution of the equation. ठीक है, तो इस तरह से आपने क्वेश्चन करना था। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।